भारत को ब्रिटिशों से आज़ाद सन 1947 में मिली थी। कई स्वतंत्रता सेनानियों ने भारत को अंग्रेजों से मुक्त कराने के लिए अपनी जान दांव पर लगाई थी, जिनमें से कई लोग शहीद भी हो गए, जिन्हें आज भी याद किया जाता है। पर क्या आप जानते हैं कि भारत में ब्रिटिशों से पहले किस किस मुगल शासक ने यहाँ अपना साम्राज्य स्थापित किया था? क्या आपको पता है कि मुगलों ने किस तरह से यहाँ पर अपना आधिपत्य जमाया था? आखिर मुगलों ने भारत की वह कौन कौन सी चीजें यहाँ से हड़प कर ले गए थे, जिसके बाद आज भारत में उन चीजों का अभाव अभी तक है? क्या आपको पता है कि वह कौन सा तखत था जो कि सिर्फ और सिर्फ भारत में ही था और जिसकी कीमत उस समय यानी कि आज से कई सौ साल पहले करोड़ों में थी, लेकिन आज वह तखत भारत में क्या पूरी दुनिया में नहीं है? यह आज लोगों के लिए एक बहुत बड़ा रहस्य बना हुआ है। अगर आप यह सोच रहे हैं कि हम झूठ बोल रहे हैं या मजाक कर रहे हैं तो आपको बता दें कि यह सौ प्रतिशत सही है। जी हाँ, हम मजाक नहीं कर रहे हैं। यह तखत कोई मामूली तखत नहीं था, बल्कि बहुत ही खास और कीमती था। वो किस तरह, इस बात के बारे में हम आपको आगे बताएंगे। पर इस तखत के अलावा और भी कई ऐसी कीमती चीजें हैं जो कि भारत में जो आज कहाँ है किसी को मालूम नहीं, लेकिन मुगलों द्वारा बनाई गई स्मारक आज भी यहाँ मौजूद है और सुरक्षित भी है। भारत में स्थित Taj Mahal भी मुगल बादशाह Shah Jahan द्वारा अपनी बेगम मुमताज के लिए बनवाया गया था। तो वहीं विश्व का सबसे बड़ा दरवाजा भी भारत में ही है, जिसे बुलंद दरवाजा कहा जाता है। यह भी मुगलों के द्वारा ही बनवाया गया था। इसके अलावा और भी कई स्मारकें, कलाकृतियां व संस्कृत यहाँ मुगलों के शासनकाल की हैं, जिसे आज भारत के प्रसिद्ध मॉन्यूमेंट व टूरिस्ट प्लेस पे शामिल किया गया है। आज भारत और पाकिस्तान एक दूसरे के कट्टर दुश्मन बने हुए हैं। पाकिस्तान आए दिन भारत को नीचा दिखाने की कोशिश करता है, लेकिन हर बार हार जाता है। हम सब जानते हैं कि भारत एकमात्र ऐसा देश है जहां पर आज भी विभिन्न संस्कृति, जाति, धर्म व वर्ग के लोग रहते हैं, लेकिन यहाँ पर सभी लोगों को एक समान अधिकार प्राप्त है। यहाँ किसी के साथ भी कोई भेदभाव नहीं किया जाता। यहाँ एक व्यक्ति के लिए जो अधिकार और नियम बनाए गए हैं, वही अधिकार और नियम हर जाति व धर्म व व्यक्ति के ऊपर लागू होते हैं। लेकिन उस दौरान जब मुगलों ने भारत पर अपना शासन जमाया, तब शायद मुगलों में इतनी उदारता नहीं थी कि वह अपने शासनकाल में लोगों के बीच समानता रख पाते। यही वजह थी कि उस समय देश में हिंदू और मुस्लिम के बीच काफी मतभेद किया जाता था। पर आज भारत में ऐसा बिल्कुल नहीं है और आगे भी नहीं होगा। आज हम आपको इस वीडियो में मुगलों की कुछ क्रूर और कुछ कोमल हरकतों के बारे में बताएंगे जो कि आज भी भारत के इतिहास में शामिल है। यूं तो भारत में अगर किसी मुगल शासक को सबसे क्रूर माना जाता है तो वह है aurangzeb. जी हाँ, aurangzeb ने अपने पूरे मुगल शासक का सबसे क्रूर और निर्दयी बादशाह था। उस समय की कहानियों को पढ़ने पर या फिर इतिहास के पन्नों को खोलने पर आपको यह जानने को मिलेगा कि aurangzeb की क्रूरता से वहाँ के लोग कितने डरते थे। बता दें कि aurangzeb एकमात्र ऐसा राजा था जो कि किसी गुनहगार को कोई सजा नहीं देता था, बल्कि उसे सीधे मौत के घाट उतार देता था। उसका तरीका कुछ ऐसा था कि वह बीच मैदान में गुनहगार को सबसे पहले नीचे लिटवाता था, जिसके बाद एक हाथी का पैर उसके छाती पर रखवाता था या फिर हाथी के उस गुनहगार का सर कुचलने को कहता था।
अगर छाती पर पैर रखने से गुनहगार को कुछ नहीं होता था तो उसके सर को हाथी के भारी भरकम पैर से कुचल दिया जाता था, जिससे कि उसकी वहीं पर मौत हो जाती थी। इस अमानवीय व्यवहार की वजह से aurangzeb से लोग बहुत डरते थे और किसी भी गुनाह को करने से बचते थे, क्योंकि उस समय बादशाह का कुछ नहीं पता था कि कब उसका दिमाग खिसका और उसने सामने वाले को कोई जानलेवा सजा सुना दी। प्राचीन समय में भारत जितना ज्यादा अमीर था वह आज उतना ही कर्ज में डूबा हुआ दिखाई पड़ता है। जी हाँ, आपने पुरानी स्थिति के मुकाबले आज भारत पहले से बहुत सीमित हो गया है। पहले के समय में भारत को उसकी सोने की चिड़िया कहा जाता था और यही वजह थी कि यहाँ पर कई मुगलों व कई फिरंगियों की नजर थी। इन्होंने भारत को लूटने के इरादे से यहाँ पर कब्जा कर लिया और यहाँ का सारा सोना, हीरा व सभी कीमती चीजें यहाँ से लूट कर अपने साथ ले गए। मुगलों में से एक राजा Shah Jahan ने भारत में अपना साम्राज्य स्थापित करने के बाद अपने लिए एक बेहद कीमती तखत बनवाया था। इसे तख्त ए ताऊस कहा जाता था। यह कोई आम तखत नहीं था, बल्कि कई महंगे और कीमती नंगों से जड़ा हुआ था। वह बिस्तर था जिसकी कीमत कई करोड़ रुपए थी। इस तखत में सिर्फ हीरा व सोने के इस्तेमाल किया गया था, जिसके ऊपर दो मोर भी बनाए गए थे। इन दोनों मोर के बीच में रखा गया था कोहिनूर। जी हाँ, भारत का वह कीमती कोहिनूर जो आज ब्रिटिशों के पास है। भारतीयों और मुगलों के बीच खटास का फायदा उठाया अंग्रेजों ने और मौका मिलते ही अंग्रेज भारत के कोहिनूर को चुरा कर ले गए। लेकिन हम अभी ब्रिटिश की बात नहीं करेंगे, बल्कि उस कीमती तखत के बारे में बात करेंगे जिसे मोर सिंहासन भी कहा जाता है। जब कुछ समय बाद ईरान का शासक भारत में Shah Jahan के दरबार पर पहुंचा तो उस कीमती बिस्तर को देखकर उसकी आंखें भी टिमटिमाने लगी थीं और मौका लगते ही ईरान का शासक उसे भारत से अपने साथ ले जाने में सफल हो गया। लेकिन जैसे ही इस शासक की मृत्यु हुई वैसे ही तुरंत वह बिस्तर कहीं गायब हो गया और किसी को नहीं मिला। और वर्तमान समय में यह बिस्तर किसी ने चुरा लिया है या फिर यह कुदरती कहीं गायब हो गया है, इस बात का खुलासा अभी तक नहीं हुआ है। यह बात आज भी रहस्य बनी हुई है, पर कई वैज्ञानिक और कई लोग इस बात का खुलासा करने के लिए इस बिस्तर की खोज कर रहे हैं। खैर, अभी तो आपने भारत के क्रूर मुगल शासक के बारे में जाना है जो कि अपनी क्रूरता के लिए प्रसिद्ध था, पर अब हम आपसे उस मुगल बादशाह की बात करेंगे जो कि मुख्यतः अपने प्रेम के लिए भारत में जाना जाता था। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Akbar की। मुगल साम्राज्य में Akbar ही एकमात्र ऐसा महाराजा था जिसने एक हिंदू धर्म की महिला यानी जी जोधा के साथ विवाह किया था। यूं तो Akbar की पहले ही कई मुस्लिम पत्नियों थी, लेकिन जोधा उन्हें पहली ही नजर में इतनी पसंद आ गई कि उन्होंने jodha bai के प्रेम में सभी धार्मिक सीमाओं का उल्लंघन करके उनसे शादी की और इतना ही नहीं बल्कि कभी उन्हें मुगल संस्कृति को अपनाने के लिए नहीं कहा और जोधा के लिए अपने महल में भी एक मंदिर बनवा दिया जो कि मुगलों के किले में पहली दफा हुआ था। जोधा और Akbar की शादी का इतिहास काफी ज्यादा बढ़ा है, जिसके बारे में हम आपको किसी और वीडियो में बताएंगे, लेकिन अभी हम आपको यह जरूर बता देते हैं कि इन दोनों ने अपने अलग अलग धर्मों के बावजूद उस समय भी एक दूसरे से विवाह किया था, जिसे आज भी इतिहास में पढ़ा जाता है। भारत में जब भी कोई मुस्लिम व्यक्ति किसी हिंदू व्यक्ति से विवाह करता है तो ऐसे में जोधा Akbar का नाम जरूर लिया जाता है और इनको याद भी जरूर किया जाता है। Akbar ने अपने शासनकाल के दौरान कई ऐसे निर्णय लिए जिससे कि वह वहाँ के लोगों को काफी सुविधा हुई। उस समय वहाँ होने वाले धर्म व जाति के भेदभाव को उन्होंने पूरी तरह से खत्म कर दिया था। साथ ही उस समय हिंदुओं के ऊपर लगाए जाने वाले कर को भी उन्होंने साफ माफ कर दिया था। लेकिन Akbar के बाद जो मुगल शासक गद्दी पर बैठा उसने फिर से इस कर को लेना शुरू कर दिया। भारत में आए मुगलों में तैमूर का भी नाम शामिल है जिसने भारत पर शासन किया था। लेकिन अभी यह तैमूर का नाम सुनकर आपके मन में एक बात तो जरूर आई होगी, जी हाँ, तैमूर यानी कि सैफ अली खान और करीना कपूर का बेटा, जिसके नाम की वजह से भारत में काफी विवाद भी हुआ था और आज भी कभी-कभी यह मुद्दा उठाया जाता है। पर आपको क्या लगता है कि पुराने इतिहास के शासकों का वर्तमान में किसी व्यक्ति के नाम से कोई संबंध हो सकता है? आखिर क्यों तैमूर के नाम की वजह से इतना विवाद हुआ? आप अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। लेकिन अभी हम चलते हैं, पर आप जुड़े रहिए हमारे यूट्यूब चैनल से। हम फिर मिलेंगे आपसे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।